हेलो दोस्तों वेल्कम डो माई चैनल अनम लॉजिक दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा अगर आपके PC में कोई भी पासवर्ड लगा हो तो आप उसको किस तरीकी से रिमूफ कर सकते हो तो चलिए दोस्तों शुरू करते जाने से पहले मैं चाहूंगा कि आप मेरे चैनल अनम लॉजिक को सब्क्राइब कर लिजिए और वीडियो में दोस्तों आपको एक भी चीज अगर सीखने मिल गई तो लाइक करते करते जरूर जाना तो चलिए दोस्तों शुरू करें तो दोस्तों मैं अभी आ गया हो मेरे PC के उपर और यहां पर मैं आपको बतांगे किस तरिके से आपका जो पासवर्ड़ कंप्वार का उसको रिमॉव कर सकते हों तो दोस्तों यहां पर सीमस्ट साफ को स्टार्ट के बटन के उपर क्लिक करना यहां पर दो यहांपर दिखियें जिस तोर के बटन के एक तो बिटन Bis एक small icon हो गया तो अब हम select करेंगे large icon को ठीक है large icon को select करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको user account जो दिखाए दे रहा है इसके उपर आपको click कर लेना है और जैसे आप इसके उपर click करते हैं तो यहाँ पर पासवर्ड जो लिखा हुआ है इसके उपर आपको click कर देना है जैस ठीक है तो जैसे हम remote password के उपर हम click करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे देखे रिमोट पासवर्ड के उपर जैसे ही मैं click करता हूं उसके बाद यह पूरी तरीके से password क्या होगा remove हो जाएगा मेरे computer में से अब मेरा computer पूरी तरीके से password free हो जाएगा यानि कि उसमें एक भी password नहीं रहेगा ठीक है इस तरीके से आप अपने computer का password या तो change कर सकते हैं या तो फिर पूरी तरीके से remove कर सकते हैं तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि अभी आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा अगर समझ में आ गया है तो मेरे चैनल अनम लॉजिक को सबसे पहले subscribe कर लिजिए और साथ ही साथ bell icon का button भी दपा दीजिए चलिए मिलते नेक्स वीडियो में thanks for watching